अस्सलाम क्लास, आज हम स्टार्ट करेंगे अपना lecture, lecture number first, that is reproductive isolation. ठीक है, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन में हम सबसे पहले पढ़ते हैं रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन क्या होती है। In order, in order for one population to become very difficult from another that must be reproductively isolated. सबसे बड़ी बात जब हम कहते हैं, हम जब बात करते हैं कि कोई एक पॉपुलेशन है, ठीक है, या कोई एक स्पीशी दूसरी स्पीशी से डिफरेंट है, क्यों डिफरेंट है? अब स्पीशी की डेफिनेशन देखें। सबसे पहले स्पीशी क्या होती है, ठीक है, ये पॉपुलेशन क्या होती है? पॉपुलेशन हम कहते हैं कि ऐसे ग्रुप ऑफ एनिमल्स को जो क्या कर सकते हैं, इंटरब्रीड कर सकते हैं, ठीक है, वो एक स्पीशी है वो, और एक स्पीशी के जो मेंबर्स हैं वो मिलकर क्या बनाते हैं, पॉपुलेशन बनाते हैं। मतलब एक पॉपुलेशन के अंदर एक स्पीशी है जो आपस में क्या कर सकती है, फुली इंटरब्रीड करके फर्टाइल ऑफस्प्रिंग्स पैदा कर सकती है। लेकिन रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन की हम क्या बात कर रहे हैं कि रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन में ऐसा होता है कि जब दो इंडिविजुअल आपस में इंटरब्रीड नहीं कर सकते, उनमें रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन आ जाती है, वो आपस में इंटरब्रीड नहीं कर सकते, हम कहते हैं ये क्या है, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन। और इसी मैकेनिज्म के थ्रू, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन के मैकेनिज्म के थ्रू क्या बनती है, न्यू स्पीशीज़ बनती है। हम कह सकते हैं कि रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन जो है ये क्या है, मोड ऑफ स्पेसिएशन है। हम स्पेसिएशन पहले पढ़ चुके हैं कि स्पीशी कैसे बनती है। अगर आपको याद होगा तो eco type, ecophase, coeno species, ठीक है, उसके बाद कंपेरियम, ये चारों चीज़ें हमने पढ़ी थी कि इस फेज से गुजर के हम क्या करते हैं, एक न्यू स्पीशी बन जाती है। ओके, uh, कुछ रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन में कुछ बैरियर होते हैं, मतलब हम कैसे कहते हैं कि ये रिप्रोडक्टिव आइसोलेट हो गए, ठीक है, अगर ये स्पीशीज स्पीशीज से इंटरब्रीड नहीं कर सकती, ये एक दूसरे के साथ इंटरब्रीड नहीं कर सकते, कि इनकी मेटिंग नहीं हो सकती, ये नेक्स्ट रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते, फर्टाइल ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस नहीं कर सकते, तो क्या ऐसी चीज़ें हैं, हम उन्हें बैरियर्स का नाम दे देते हैं। किसका नाम दे देते हैं, बैरियर्स का। और वो उनमें से बैरियर दो तरह के होते हैं, एक होता है प्री जाइगोटिक बैरियर्स और दूसरा होता है post zygotic barrier. Pre zygotic barrier जो कि जाइगोट के बनने से पहले के बैरियर्स होते हैं। पोस्ट जाइगोटिक बैरियर्स कौन से होते हैं, पोस्ट जाइगोटिक बैरियर्स जो कि जाइगोट के बनने के बाद के बैरियर्स होते हैं। क्लियर। रिप्रोडक्ट रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन का सिंपल मतलब क्या है कि दो स्पीशीज़ या दो इंडिविजुअल जब आपस में इंटरब्रीड नहीं कर सकते तो हम कहते हैं कि ये क्या है, डिफरेंट स्पीशीज़ है। क्योंकि स्पीशी की डेफिनेशन देखें ना आप कि group of animals interbreed with among themselves and produce fertile offsprings, इसी को हम स्पीशी कहते हैं। तो जब दो इंडिविजुअल आपस में इंटरब्रीड ही नहीं कर सके तो ऑब्वियसली वो क्या है, डिफरेंट स्पीशीज़ है। तो हम क्या कहते हैं कि इस वजह से क्या होता है, हम इसको मोड ऑफ स्पेसिएशन भी बोलते हैं। क्लियर। फिर हमने कहा कि रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन होती कैसे है, हमने कहा कि दो तरह के बैरियर से होती है, एक होता है प्री जाइगोटिक बैरियर, दूसरा होता है post zygotic barrier. Pre zygotic barrier जो कि जाइगोट के बनने से पहले का होता है और पोस्ट जाइगोटिक जाइगोटिक बैरियर जो कि जाइगोट के बनने के बाद होता है। ये दो क्या है, बैरियर्स हैं। ओके, फर्स्ट हम देखते हैं, सबसे पहले हम आज देखेंगे प्री जाइगोटिक बैरियर्स कौन से होते हैं। ठीक है, प्री जाइगोटिक बैरियर्स कौन से होते हैं?
ओके, प्री जाइगोटिक बैरियर में क्या आते हैं? A reproductive isolation mechanism that prevents interspecies mating and fertilization. Interspecies species mating क्या होती है? दो स्पीशी की मेटिंग के दरमियान और उनकी फर्टिलाइजेशन के दरमियान जो बैरियर्स आते हैं हम क्या कहते हैं? प्री जाइगोटिक बैरियर्स। सबसे पहले उसमें बिहेवियरल isolation के जो है दो स्पीशीज़ हैं, हमने कहा है कि इंटर स्पीशी मेटिंग, ठीक है, दो स्पीशी के दरमियान में जो बैरियर आएगा उसमें क्या आ सकते हैं कि वो मेट नहीं कर सकते, मतलब नेचर में डिफरेंट आ सकता है, दोनों की इन्वायरमेंट में डिफरेंस। जैसे हमने उस दिन बात की उसमें कि एक जो स्पीशी थी वो ड्राई वाली थी, सॉइल वाली थी, एक मॉइस्ट वाली थी, दोनों की क्या होगी, इन्वायरमेंटल डिफरेंस आ गया ना, इन्वायरमेंट का चेंज है। अब उसको रिप्रोड्यूस करने के लिए मॉइस्ट इन्वायरमेंट चाहिए, उसको रिप्रोड्यूस करने के लिए ड्राई इन्वायरमेंट चाहिए, तो ऑब्वियसली दोनों आपस में क्या कर सकेंगे, रिप्रोड्यूस ही नहीं कर सकेंगे। उसके पोलन्स के केमिकल नेचर हो रहा है, उसकी ओवरी की केमिकल नेचर हो रहा है, दोनों आपस में क्या कर सकेंगे, रिप्रोड्यूस नहीं कर सकेंगे प्लांट्स। तो ये सबसे पहले कौन सा आ गया, behavioural isolation. Second is temporal isolation. Temporal isolation is belong to time, ठीक है, टाइम डिफरेंस, मतलब जैसे हम कह रहे हैं कि एक फ्लावर है, ठीक है, वो ब्लूम कर रहा है, वो सुबह ब्लूम करता है पाँच बजे, ठीक है, और एक फ्लावर है वो शाम को पाँच बजे ब्लूम करता है, दोनों डिफरेंट स्पीशीज़ है ना, तो जारी बात है दोनों डिफरेंट टाइम में ब्लूम कर रहे हैं, तो दोनों की फर्टिलाइजेशन या पोलिनेशन नहीं हो सकती, इसे हम कहेंगे temporal isolation. Third one is ecological isolation, and ecological isolation is obviously ecosystem isolation, कि दोनों के इकोसिस्टम में क्या होगा, डिफरेंट होगा, मतलब कोई अगर एक किसी का एक्वेटिक इकोसिस्टम है, किसी का टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम है, डिफरेंट इकोसिस्टम है, तो दोनों क्या कर सकेंगे, रिप्रोड्यूस नहीं कर सकेंगे। Fourth one is mechanical isolation, ठीक है, मैकेनिकल isolation के हो सकता है कि फॉर एग्जांपल एक अगर फ्लावर है, ठीक है, तो उसकी जो ओवरी, उसकी जो अपनी स्पीशी है उसके अकॉर्डिंग उसके अगर हम कह रहे हैं कि ओवरी में से गुजर के जाना है पोलन्स ने, ठीक है, स्टाइल में से गुजर के ओवरी तक जाना है, स्टिग्मा के ऊपर लैंड करना है, ओवरी में से गुजर के उस तक जाना है, हो सकता है उस पोलन का साइज़ इतना ज़्यादा हो, बड़ा साइज़ हो उस पोलन का कि वो उस ट्यूब में से पास ना कर सके, ठीक है, तो इसको हम कहते हैं मैकेनिकल isolation. गैमीट isolation, दोनों के गैमीट्स में डिफरेंस होगा, फर्टिलाइजेशन में प्रॉब्लम आएगी, तो इसको हम कहते हैं गैमीटिक isolation. क्लियर एक बात। पोस्ट जाइगोटिक बैरियर में आ जाते हैं a reproductive isolation mechanism that prevents reproduction in offsprings from interspecies reproduction, मतलब वही uh, है, लेकिन वो क्या कर रहा है कि वो फर्टिलाइजेशन ही हो सकती है, फर्टिलाइजेशन के बाद उसकी uh, मज़ीद आगे से इम्प्रूवमेंट नहीं होगी। प्री जाइगोटिक में तो हम कह रहे हैं कि जाइगोट तक बात पहुंचती ही नहीं है, ठीक है, बिहेवियरल, टेम्पोरल, इकोलॉजिकल, मैकेनिकल या गैमेटिक इस तरह उस पर इन्फ्लुएंस करता है कि जाइगोट ही नहीं बनता। लेकिन अगर कभी जाइगोट बन गया है, ठीक है, मेटिंग हुई है, जाइगोट बन भी गया, उसके बाद भी क्या होता है, पोस्ट जाइगोटिक बैरियर्स आते हैं, जिसके अंदर सबसे पहले क्या होता है, जाइगोटिक मोर्टेलिटी, कि जाइगोटिक मोर्टेलिटी हो जाती है, कि जाइगोट की क्या होती है, प्रीमेच्योर डेथ हो जाती है, या हाइब्रिड इनवायबिलिटी, कि अगर हाइब्रिड बन गया है, लिपर्ड और टाइगर का क्रॉस कराया तो उसमें से जो बना है हमारे पास हाइब्रिड, वो वायबल नहीं होगा।
मदर की वोम में डेथ हो जाएगी या फिर आफ्टर डिलीवरी उसकी क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। इसे हम कहते हैं हाइब्रिड इन वायबिलिटी। क्लियर? यही हमने रिप्रोडक्टिव isolation में इस स्लाइड में भी यही बताया हुआ है कि प्री जाइगोटिक बैरियर्स होते हैं, ब्लॉक करते हैं फर्टिलाइजेशन को फ्रॉम हैपनिंग, कि फर्टिलाइजेशन ही ना हो, ठीक है। और पोस्ट जाइगोटिक क्या है, occur after zygote is form, कब बनते हैं, जब जाइगोट बन जाता है। ओके, इसमें हमने कहा है जो हमने पढ़े हैं प्री जाइगोटिक बैरियर्स पढ़े हैं, ठीक है। उसमें हम कह रहे हैं कि prevent different species from attempting to mate, कि मेट ही ना करें, उनके आपस में क्या हो, मेटिंग ही ना हो। उसके बाद क्या है, prevent an attempt mating from being successful, अगर मेटिंग हो भी गई है तो मेटिंग सक्सेसफुल ना हो। अगर मेटिंग सक्सेसफुल हो गई है, हिंडरिंग फर्टिलाइजेशन, कि अब एग और स्पर्म की जो फर्टिलाइजेशन हो रही है वो ही ना हो। ये किसमें आएगा, प्री जाइगोटिक में, जाइगोट से पहले। लेकिन अगर जाइगोट बन गया तो उसके बाद क्या होगी, पोस्ट जाइगोटिक बैरियर्स होंगे, डेवलपमेंटल एरर्स होंगे उसके अंदर, डेवलपमेंट नहीं हो सकेगी, बर्थ डिफेक्ट होंगे, अगर डेवलपमेंट हो भी गई है तो फिर बर्थ नहीं होगी, बर्थ हो भी गई है तो क्या होगा, इनफर्टिलिटी होगी, स्टेराइल ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस होंगे। क्लियर होगी बात? ओके जी। फर्स्ट हम पढ़ते हैं प्री जाइगोटिक बैरियर, जिसमें सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था, behavioural isolation. Different species use different courtship and other mating clues to find and attract a mate, usually in the form of mating signals and rituals. Examples, male frogs of different species have unique calls that attract only females of their own species. Fireflies showing distinct pattern of flashes attract various mates. Behavioral isolation, अब यही मैंने आपसे बात की है ना, जैसे हमने कहा है कि बिहेवियर में डिफरेंट हो सकता है, कि डिफरेंट जो होते हैं स्पीशीज़ हैं। ओके, बिहेवियर isolation हमने क्या पढ़ा है कि कोर्टशिप का मतलब होता है, कोर्टशिप कहते हैं जब कोई एक मेट अपने दूसरे मेट को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है ना, उसको हम कोर्टशिप कहते हैं, ठीक है। तो डिफरेंट स्पीशीज़ के आपस में जो होता है ना, डिफरेंट कोर्टशिप्स होते हैं। जैसे हमने पढ़ा है कि फ्रॉग का जो है वो डिफरेंट सिग्नल होते हैं अपने स्पीशी की फीमेल्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए। जो फायरफ्लाइज हैं उनका भी अपना एक पैटर्न होता है, फ्लैशेस को मतलब फ्लैशेस के साथ अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। फायरफ्लाइज जो होती है, जो होते हैं सब पतंगे वगैरह बोलते हैं जो, ठीक है। तो ऑब्वियसली जब एक स्पीशी का स्पेसिफिक सिग्नल है, उसका अपना स्पेसिफिक बिहेवियर है, तो वो दूसरे को ट्रैक नहीं कर सकता, वो दूसरे को ट्रैक नहीं कर सकेगा तो ऑब्वियसली उनमें फर्टिलाइजेशन नहीं होगी। क्लियर होगी बात? बिहेवियर isolation में क्या होता है कि जो दो डिफरेंट स्पीशीज़ हैं उनका बिहेवियर डिफरेंट है, इसमें कोर्टशिप और मेटिंग क्लूज आ जाते हैं। दोनों की कोर्टशिप सिग्नल्स और मेटिंग क्लूज क्या है, डिफरेंट है। एक स्पीशी जो है मेल पार्टनर या फीमेल पार्टनर अपने दूसरे फीमेल या मेल पार्टनर को क्या करने के लिए उसे मेटिंग क्लूज दे रहा है तो वो दूसरी स्पीशीज़ तक तो नहीं पहुंच रहा क्योंकि उनका अपना बिहेवियर है। तो ऑब्वियसली जब उन तक पहुँचेगा नहीं तो आपस में क्या करेंगे, वो मेटिंग नहीं करेंगे और रिप्रोडक्शन नहीं होगी। मतलब कि पहला क्या हो गया प्री जाइगोटिक में कि उनकी फर्टिलाइजेशन क्या, उनकी मेटिंग ही पॉसिबल नहीं हुई बिहेवियर isolation की वजह से। Second in temporal isolation, different species breed at different times of year. Example often used by plants because plants cannot move, so they must use mechanism such as time to reproduce at specific times. ठीक है, अब जैसा हमने बिहेवियर की बात की तो बिहेवियरल तो पॉसिबल है एनिमल्स के अंदर ज़्यादा, ठीक है, उनका डिफरेंट बिहेवियर है, लेकिन जो प्लांट्स हैं वो क्या यूज़ करते हैं, मोस्टली टेम्पोरल isolation यूज़ करते हैं। किसके लिए? स्पेसिएशन के लिए। अगर उन्होंने न्यू स्पीशी बनानी है तो वो क्या यूज़ करते हैं अपने रिप्रोडक्टिव बैरियर के लिए, टेम्पोरल isolation, कि डिफरेंट टाइम पे वो क्या करते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं। जिस तरह हमने बात की थी कि अगर कुछ फ्लावर जो है वो सुबह को ब्लूम कर रहे हैं, दिन के टाइम, कुछ शाम के टाइम ब्लूम कर रहे हैं, या कुछ स्पीशीज़ है वो स्प्रिंग के अंदर ब्लूम करती है, कुछ स्पीशीज़ स्प्रिंग के स्टार्टिंग में ब्लूम कर जाती है, कुछ स्पीशीज़ स्प्रिंग के लेट में ब्लूम करती है। ऑब्वियसली जब उनकी ब्लूमिंग सीजन ही डिफरेंट है, वो ब्लूम ही डिफरेंट टाइम पे कर रही है, वो खिल ही डिफरेंट टाइम पर रही है, तो ऑब्वियसली उनकी पोलिनेशन नहीं हो सकती, पोलिनेशन नहीं हो सकती तो ऑब्वियसली फिर उनकी रिप्रोडक्शन भी पॉसिबल नहीं रहती। Prezygotic barrier temporal isolation with two or more species reproduce at different times. Uh, for example, orchid species release pollen on the separate days. मतलब डिफरेंट ऑर्चिड स्पीशीज है तो अपने जो पोलन होते हैं वो डिफरेंट डेज में रिलीज करती है, तो ऑब्वियसली जिन डेज में वो रिलीज कर रही है उनकी रिलेटेड स्पीशी उसी टाइम पे उसको अवेल करेगी, दूसरी स्पीशी तो कर नहीं सकती क्योंकि उस टाइम पे तो उसके पोलन्स अवेलेबल ही नहीं होंगे। इस तरह दोनों स्पीशीज़ क्या कर सकती हैं आपस में पोलिनेशन ही नहीं कर सकती, उनकी फर्टिलाइजेशन नहीं होती। Different species breed at different time of years, ये तो था दिन के ऑर्चिड के एग्जांपल दिए कि दिन के डिफरेंट हिस्सों में वो ओपन होते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि कुछ जो है मॉर्निंग ग्लोरी है उसकी कुछ स्पीशीज है वो सुबह में ब्लूम करती है, कुछ स्पीशीज है फ्लावर की वो रात को ब्लूम करती है, तो वो जैसे मॉर्निंग ग्लोरी होगी है, रात की रानी होगी है ना, उनके डिफरेंट टाइम्स होते हैं। डिफरेंट टाइम्स है तो ऑब्वियसली वो क्या कर सकती है, अपने अपने टाइम में ब्लूम करेगी। अपने टाइम में ब्लूम करेंगी तो अपने टाइम में उनके फूल खिलेंगे, पोलन्स अवेलेबल होंगे, अपने टाइम में उनके स्टिग्मास अवेलेबल होंगे। तो जब दूसरे का टाइम आएगा तो फ्लावर बंद हो चुके होंगे, तो उनकी पोलिनेशन पॉसिबल नहीं होगी। फिर डिफरेंट ईयर के डिफरेंट हम कह रहे हैं कि एग्जाम्पल है pussy willows produce flowers in the early spring while the other species produce flower at late times. ये जो पसी विलोज हैं, ठीक है, ये फ्लावर्स होते हैं, ये जो होती नहीं है वाइट कलर के रुई जैसे, जो फूंक मारे तो उसके सारे जो होते हैं वो उड़ जाते हैं, छोटे छोटे से उसके जो लीफलेट्स होते हैं, तो विलोज होते हैं वो। Pussy willows produce flowers in early spring while other species produce flower at different time. मतलब कि कुछ इसकी स्पीशीज़ क्या करती है कि जब स्प्रिंग स्टार्ट होता है तभी खिल जाती है, कुछ क्या होती है लेट सीजन में खिलती है। तो इनका टेम्पोरल डिफरेंस है जिसकी वजह से इनमें क्या आ जाता है, रिप्रोडक्टिव isolation आ जाती है।
Third one is ecological isolation. इसमें क्या आएगा? Very similar species may occupy different habitat within a region. Species utilize different resources in the habitat. Individual mate in their perfect habit and therefore do not meet individuals of other species with different ecological preferences. For example, the mountain bluebird lives at high elevations while the eastern bluebirds prefer lower elevation and does not encounter the mountain species. Different ecology है ना, उनकी इकोलॉजी क्या है? हाई लेवल, और उसकी इकोलॉजी क्या है? लो एलिवेशन। तो आपस दोनों आपस में मिलेंगे नहीं, टकराएंगे नहीं, तो उनमें आपस में क्या होगा? रिप्रोडक्शन ही नहीं होगा। This is ecological isolation. उसके बाद यहाँ पे डिफरेंट हैबिटेट बताया हुआ है, जैसे हमने उस दिन बात की, मैं आपको पहले एग्जांपल दी है इकोलॉजी में कि जो एक फ्लावर था उस दिन हम पढ़े थे, जो स्पीशी पढ़े थे, ब्रासिका की स्पीशी पढ़े थे या किसकी स्पीशी पढ़े थे, उसके अंदर हमने जब हम इकोफिनो और इकोटाइप पढ़े थे तो हमने पढ़ा था कि एक जो उस पर स्पीशी थी वो थी, वो जो थी ट्रैम्पल्ड सॉइल के अंदर ग्रो करती थी और एक जो थी वो ड्राई के अंदर। दोनों की इकोलॉजी क्या थी? डिफरेंस। इस तरह यहाँ उन्होंने एग्जांपल दिया है वियोला अर्वेंसिस की और वियोला ट्राइकोलर की। ये दोनों क्या है? जीनस देखिए इनकी सेम है, स्पीशी क्या है? डिफरेंस है। स्पीशी कैसे डिफरेंट है? क्योंकि इनकी इकोलॉजी डिफरेंट है। इकोलॉजी डिफरेंट है तो इनमें क्या है? रिप्रोडक्टिव isolation है। इकोलॉजी कैसे डिफरेंट है? एक जो है वो C O C O C A C O three की ऑयल में ग्रो करता है, मतलब अल्कलाइन सॉइल में, और दूसरा एसिडिक सॉइल में। एक की क्या है? बेसिक नेचर है, एक की क्या है? एसिडिक नेचर है। दोनों की इकोलॉजी क्या है? डिफरेंट है। इकोलॉजी डिफरेंट है तो ऑब्वियसली उनका भी बिहेवियर भी डिफरेंट होगा, जिसकी वजह से वो क्या कर सकते हैं? रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते। Clear? Fifth one is mechanical isolation. Mechanical isolation में क्या होता है कि difference in morphological features may take two species incompatible. मतलब उनके मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स, जैसे मैंने आपको पोलन साइज़ की बात बताई है कि पोलन साइज़ बड़ा हो सकता है, उसकी ट्यूब छोटी हो सकती है, ठीक है, नैरो ट्यूब है, पोलन उसमें से ग्रो पास आउट ही नहीं कर सकता, तो इसकी वजह से जो है ना उनमें डिफरेंस आ सकता है मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस की वजह से। The structure the genital is so, genitals बोलते हैं रिप्रोडक्टिव पार्ट्स को, female genital, male genital, female reproductive part, male reproductive part. Is so distinct that is uh, often used as a character in insect classification. Insect, insects के अंदर इसकी एग्जांपल हम देते हैं कि इंसेक्ट्स के अंदर दोनों का क्या होता है, जेनिटल डिफरेंस होता है, जिसकी वजह से आपस में रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते। Only one male reproductive organ will fit into the specific female reproductive tract for species. Example, many insects have modification of their genitalia such that the male and female parts are a perfect mechanical fit. Orchids are example so that the only certain beetles can reach the point of pollination. ठीक है, देखिए ऑर्चिड्स की एग्जांपल हम लेते हैं तो जो सर्टन बीटल्स है वो क्या कर सकती है, इसको पोलिनेट कर सकती है। देयरफॉर पिकअप पोलन्स, तो फिर वही क्या करेगी, उसके पोलन्स को पिक करेगी। दूसरी स्पीशी है वो उसका ये वाले, उसमें ये वाला मैकेनिज्म नहीं है, उसके अंदर पोलन्स जो है वो बीटल्स वहाँ तक नहीं जाते। एक स्पीशी के अंदर वो बीटल्स जो है पोलन्स ले रहे हैं, लेकिन दूसरी स्पीशी के अंदर वो पोलन्स को ऐड नहीं कराते, ठीक है, इस मैकेनिकल बिहेवियर की वजह से। तो ऑब्वियसली उनकी पोलिनेशन नहीं होगी, ना ही उनकी क्या होगी, रिप्रोडक्शन होगी। Last one is gamete isolation. Gamete isolation में क्या होगा, ऑब्वियसली उनके गमीट क्या होंगे, डिफरेंट होंगे। ओके, गमीट आइसोलेशन में क्या है कि जो मेल गमीट है, ठीक है, मतलब हम आपको पता है कि जब जैसे हम पढ़े हैं फाइकोलॉजी के लेक्चर में कि जो मेल गमीट है वो फीमेल गमीट तक जो स्पर्म है वो पानी में मूव करके एग तक पहुंचते हैं कीमोटैक्टिकली, ठीक है। हमने ये बात पढ़ी केमिकल सिग्नल्स की वजह से वो मूव करते हैं। तो हो सकता है कि जो एक स्पीशी की जो एग है उसका केमिकल सिग्नल दूसरी स्पीशी का जो स्पर्म है वो पहचान ही नहीं पा रहा, ठीक है, उसको टैकल ही नहीं कर पा रहा, ऑब्वियसली वो उस तक पहुंचेगा नहीं और उसको फर्टिलाइज नहीं करेगा। इसको हम कहते हैं gametic isolation. Male gametes may not be able to recognise and fertilise an egg of a different species, जिसमें क्या होता है कि two population exchange sperm and egg but chemical marker prevent the eggs from the being fertilise because they do not recognise. For example many marine animals including coral, clams and sea cucumber release their sperm and egg into water. इनकी ना एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है, पानी के अंदर फर्टिलाइजेशन होती है। एग भी रिलीज़ कर देते हैं और ये स्पर्म भी रिलीज़ कर देते हैं। तो स्पर्म क्या करते हैं, रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते, सिर्फ अपनी स्पीशी के स्पर्म जो है वो अपनी स्पीशी के एग्स को क्या कर सकते हैं, रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं, गैमेटिक आइसोलेशन। ये चारों के चारों किसके मैकेनिज्म है, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन के। प्री जाइगोटिक, जाइगोट बनने से पहले दो स्पीशीज़ में आपस में मेटिंग ना हो सके, ठीक है, उनमें रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन हो, उसके लिए क्या होते हैं, प्री जाइगोटिक बैरियर्स। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम पोस्ट जाइगोटिक बैरियर्स पढ़ेंगे। अल्लाह हाफिज़।